आज का हमारा टॉपिक है महासागरीय जलधाराएँ यानी OCEAN CURRENTS। आपको ये पूरा मैप दिख रहा होगा जिसमें आपको रेड कलर और ब्लू कलर से कुछ जलधाराओं के नाम दिख रहे होंगे। चलिए आगे हम चर्चा करते हैं। ये वाली लाइन जो आपको ये लाइन दिख रही है, ये लाइन है जीरो डिग्री यानी इक्वेटर, जो दक्षिणी अमेरिका से होते हुए ये अफ्रीका के दक्षिणी भाग यानी साउथर्न अफ्रीका और ये ये भारत यानी इंडिया के दक्षिण से जो हिंद महासागर से ये गुजरते हुए ये कहाँ पर जीरो डिग्री यहाँ से, यानी कि ये इक्वेटर है। और ठीक इसके ऊपर ये जो डॉटेड वाली लाइन है ये साढ़े तेईस डिग्री नॉर्थ यानी इसी को हम क्या बोलते हैं, कर्क रेखा, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये यहाँ से गई है। और ठीक इसके नीचे twenty three and half degree south यानी कि ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न ये है। ठीक, ये तीनों रेखाएँ देख लीजिए अच्छे से, ये लाइन तीन, कर्क रेखा, विषुवत रेखा और मकर रेखा, यानी tropic of Cancer, zero degree यानी इक्वेटर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। अब देखिए, ये तो आपको अच्छे से पता है कि जीरो डिग्री के पास सबसे ज़्यादा गर्मी होती है, जीरो डिग्री के पास सबसे ज़्यादा गर्मी होती है। तो इसका मतलब यहाँ पे जो OCEAN CURRENTS होंगी, OCEAN CURRENTS क्या होती हैं, यानी कि जो सागर का जल जो होता है, सागर का जल किधर फ्लो होता है, किधर इधर उधर जाता है, गर्म से ठंड, ठंड से गर्म, यानी कि ये देखिए कि जो सागर का जल है, ध्यान से सुनिए, सागर का जल जो है कि जितने भी महासागरीय जल चाहे सागरीय जल हो, ये हमेशा विषुवत रेखा यानी इक्वेटर से चलकर ये धीरे धीरे कहाँ पर बढ़ता है, ऊपर की तरफ यानी ऊपर ठंड की तरफ जाता है। वाटर और आपका OCEAN CURRENTS में यही अंतर है, यानी कि पानी और ये आपका विंड, यही दोनों खासकर अंतर है। फिर से सुन लीजिए कि महासागरीय जलधाराएँ और विंड यानी कि पवनों में यही अंतर होता है। जो पवनें यानी विंड जो होती हैं हमेशा हाई प्रेशर से लो प्रेशर की तरफ बढ़ती है। हाई प्रेशर यानी ठंड और लो प्रेशर यानी गर्म, ठंड से गर्म, यही उसके उल्टा अपोजिट यानी उसके उल्टा जो जल है, जो पानी है, हम उसका उल्टा यानी कि गर्म से ठंडे की ओर जाता है। ये, ये अंतर हमेशा याद रखिएगा। यानी कि आप ये देखिए जो भी जीरो डिग्री के पास है उसे हम रेड कलर से किए हैं। देखिए ये रेड कलर, नीचे भी ये विषुवत रेखा, ऊपर वाले भाग को नॉर्थ और नीचे वाले भाग को हम क्या कहेंगे, साउथ। ठीक है, ये देखिए जीरो डिग्री, जीरो डिग्री के पास जो भी अब यहाँ पे देखिए, ये देखिए, यहाँ पर साफ साफ आपको लिखा हुआ है, रेड कलर का मतलब होता है गर्म जल धाराएँ यानी कि हॉट ocean currents, या और ब्लू कलर का ठंडी जलधारा यानी कोल्ड होंगी, ठीक है। अब देखिए यहाँ पर पहले हम विषुवत रेखा यानी इक्वेटर की बात कर रहे हैं। यहाँ पर जितने भी होंगे, आप ये एकदम अच्छे से याद करें, जितने भी होंगी जल धाराएँ, महासागर का जल जो होगा हमेशा गर्म होगा, क्योंकि यहाँ पर सूरज की किरणें हमेशा लंबवत यानी परपेंडिकुलर चमकती हैं, हमेशा सबसे ज़्यादा ऊष्मा, सबसे ज़्यादा ऊर्जा प्राप्त करता है, इसलिए यहाँ का पानी क्या होगा, गर्म होगा, ठीक। तो यहाँ पर देखिए हम ये, ये वाला पूरा भाग लिखा हुआ है ना, अटलांटिक महासागर, ये अटलांटिक महासागर, ये मैंने कहा था कि ये ऐसा आकार का होता है, ये देखिए, ठीक। अब यहाँ पर गुयाना धारा, गुयाना कंट्री का नाम है अफ्रीका के, तो इसीलिए जो भी कंट्री होगी आसपास उसी के पास जो भी जल धाराएँ होंगी, जो ocean currents होंगी, उसी के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर इसकी ओरिजिन उत्पत्ति हो जाती है गुयाना की जलधारा, और ये देखिए ये ऐसे, ये मुड़ा, ये मुड़ा और ये ऐसे चला गया, ठीक। तो समझ गए कि आप इक्वेटर के पास जो जो भी ocean currents होंगी वो हमेशा गर्म होंगी। अब देखिए यहाँ पर अब साउथ में आ जाते हैं, इक्वेटर के नीचे वाला साउथ मैंने कहा, यहाँ पर भी एक जलधारा की उत्पन्न होती है, तो उत्पन्न होने पर ये क्या होगा, ये भी गर्म हो जाएगी। तो इसको बोलते हैं विषुवत रेखा, यानी कि साउथ इक्वेटोरियल currents, यानी कि दक्षिण विषुवत रेखीय जलधारा या धारा, ठीक। अब ये नीचे आएगी, इसका भी नाम बदल जाएगा। बगल में ये पूरा क्या है, बड़ा सा ब्राज़ील है, यानी कि दक्षिण अमेरिका का एक देश, बड़ा सा देश है ब्राज़ील। तो इसीलिए इसको, इसके बगल वाले पानी वाले पार्ट को जो बह रही है जलधारा, इसको हम ब्राज़ील currents या ब्राज़ील धारा बोल देंगे, ठीक। अब ये यहाँ पर मुड़ जाती है, ठीक। अभी हम इसको यहाँ पर रोक, चल, रोक रहे हैं क्योंकि अभी हम गर्म जलधारा की बात करते हैं। यहाँ पर एक बार हम बता भी दें, ये नीचे जाके ठंडा हो जाती है। कहाँ से? यहाँ एक छोटा सा देश है फॉकलैंड, इसीलिए अब नीचे वाली जितनी धाराएं हैं विषुवत रेखा के पास तो है नहीं, तो यहाँ पर सूरज की गर्मी नहीं पहुँचे, तो यहाँ पर ठंडा जल का जो मात्रा होगी वो ठंड हो जाएगी। इसीलिए यहाँ पर फॉकलैंड एक देश है, ये फॉकलैंड ठंडी जलधारा है क्योंकि यहाँ पर ब्लू कलर से है। अब ये यहाँ पर यही जो ब्राज़ील जलधारा और फॉकलैंड जलधारा यानी कि ब्राज़ील currents और फॉकलैंड currents मिल जाएंगी, और ये दोनों क्या होंगे, आगे बढ़ के इसका नाम हो जाएगा पश्चिमी प्रवाह, पवन प्रवाह, और या इसको हम दक्षिणी अटलांटिक प्रवाह बोलेंगे, ड्रिफ्ट, यानी कि वेस्टर्न विंड ड्रिफ्ट, या इसको हम साउथर्न अटलांटिक ड्रिफ्ट बोलेंगे, ठीक है। ये प्रवाह, ये ऐसे। अब ये आगे जाके आगे मुड़ जाती है तो इसका नाम बेंगुएला जलधारा हो जाता है, बेंगुएला currents, ठीक। ये आपको अच्छे समझ में आ गया।
जब ये, ये जो धारा उत्पन्न होती है, यही आगे इसी को क्या कहते हैं, अटलांटिक धारा भी बोलते हैं। ये देखिए लिखा हुआ है, यानी कि एक ही पानी के पार्ट को अलग अलग देशों या अलग अलग एरिया के नाम से जाना जाता है। यहाँ से ओरिजिन उत्पन्न हुआ तो अटलांटिक धारा, फिर आगे बढ़ गए दक्षिणी विषुवतीय रेखीय जलधारा यानी कि साउथर्न इक्वेटोरियल करेंट्स, ये आगे ब्राज़ील के नाम से जानी जाएगी। ब्राज़ील धारा मुड़ गई, किससे मिल गई, फॉकलैंड ठंडी जलधारा से, यानी ठंडी और गर्म जलधारा यहाँ मिल गई तो आगे वो ठंडी हो जाएगी, इस नाम से जाना जाएगा। क्लियर है यहाँ पे। अभी हम केवल इक्वेटो इक्वेटर की ही बात कर रहे हैं, ये इक्वेटर है। अब हम आगे बढ़ते हैं, फिर यही इक्वेटर आगे जा रहा है। अब आते हैं हिंद महासागर यानी इंडियन ओशन की बात करते हैं। वही चीज़ है, जैसे यहाँ पर दक्षिण विषुवत रेखीय, इसी प्रकार यहाँ पर भी दक्षिण विषुवत रेखीय, इसको हम साउथर्न इक्वेटोरियल करेंट्स बोल देंगे। ठीक, अब ये भी जो भी अब ये मैंने बताया था क्यों मुड़ती हैं, इसका मुड़ने का यही कारण है कि जलधाराएं हमेशा गर्म से ठंडे की तरफ बढ़ने की कोशिश करेंगी। ठीक, ये नीचे आ रही है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक देश है मोजाम्बिक, अफ्रीका के एक किनारे देश है मोजाम्बिक, इसी के लिए। और ये, ये जो, ये जो आपका छोटा सा पार्ट है, इसको ये मेडागास्कर है, अफ्रीका का एक देश है, या द्वीप कहें चाहे देश कहें, ठीक है, ये मेडागास्कर है। मेडागास्कर और ये अफ्रीका के बीच में से ये जब जलधारा जाती है, जो पानी में बह रहा है, इसको हम मोजाम्बिक जलधारा बोलेंगे, मोजाम्बिक करेंट्स बोल देंगे, क्योंकि यहाँ एक मोजाम्बिक देश है। अब ये नीचे जाती है अगुलहास धारा, यहाँ पर ये रेड कलर ही है, इसको रेड कलर क्योंकि गर्म लिखती हैं, गर्म क्यों गलती से यहाँ पर ब्लू कलर से एक बार लिखा गया था, तो अगुलहास जलधारा, यानी कि ये याद रखिए हिंद महासागर यानी इंडियन ओशियन का जो जो जलधारा कौन है, ये आप याद रखेंगे, मोजाम्बिक जलधारा, अगुलहास जलधारा और दक्षिण विषुवत रेखीय जलधारा। ये आगे जाके नीचे ठंड हो गया, नीचे ठंडा मिल गया तो अगुलहास धारा गर्म जलधारा है, नीचे जाएगी ये ठंडी जलधारा। अब ये ऑस्ट्रेलिया है, ठीक, ये पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया है, ये ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रेलिया का पश्चिमी वाला भाग है। ये पश्चिमी, अगर ऐसे और ऐसे हम डिनोट करेंगे तो ये क्या होगा, यही है वेस्टर्न ऑस्ट्रेलियन करेंट्स। ठीक, अब ये ऊपर जाएगी तो ऊपर गर्म है कि लिविन धारा, लिविन करेंट से। ठीक, आप इसको मैप में अच्छे से देख लीजिएगा। और ये, ये पूरा ऐसे, यानी कि आपसे क्वेश्चन पुटअप करेगा कि बताइए इंडियन ओशियन की कौन-कौन करेंट्स हैं, तो आप बोलेंगे मोजाम्बिक, अगुलहास, पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया धारा, लिविन जलधारा और वेस्टर्न इक्वेटोरियल करेंट्स, ये सारी चीज़ें हैं। अब हम आते हैं, इसी तरह आपको ये भी अब अच्छे से याद हो जाएगा कि अटलांटिक महासागर की कौन-कौन करेंट्स होंगी, तो ये आपका southern equatorial currents, Brazil currents, Falkland currents, ये सब क्या, Benguela currents, Atlantic currents, Guiana currents, ये सारे क्या हैं, ये साउथ की क्या है, ये साउथ की अटलांटिक महासागर, अटलांटिक ओशियन के साउथ में जो करेंट्स हैं, ठंडी और गर्म। अब हम आते हैं, ये हो गया। अब हम चलते हैं ऊपर।
विषुवत रेखा के यानी कि इक्वेटर के ऊपर चलते हैं। ये अब हम ऊपर चल रहे हैं तो जैसे नीचे वाले करंट को हम साउथ बोल दिए तो ऊपर वाले को उत्तरी या नॉर्थ इक्वेटोरियल धारा बोलेंगे। अब यहाँ से ऊपर उठ के ये क्या होगी, ठंड की तरफ जाएगी। तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक मेक्सिको खाड़ी, खाड़ी उसे कहते हैं जो तीन तरफ से जल से घिरा हो, पानी से घिरा हो, तो यहाँ पर लिखा मेक्सिको खाड़ी। अब ये यहाँ पर ऐसे टर्न करेगी तो यहाँ पर एक देश है नॉर्थ अमेरिका का देश फ्लोरिडा, तो इसीलिए इसको कहते हैं फ्लोरिडा धारा, ठीक है, फ्लोरिडा धारा। अब ये आके जाके गल्फ, इसको एक और नाम से जाना जाता है, नाम बदलता जाएगा बस उस कंट्री उस जगह के नाम से आगे बढ़ गई। और गर्म जलधारा गल्फ स्ट्रीम, इसको नाम से क्या जानेंगे। अब ये आगे जाके ये कई पार्ट में बटेगी, क्योंकि पानी का भाग कई पार्ट में बटेगा। एक पार्ट देखिए ये ऊपर निकल गया, ये यूरोप की तरफ निकल रहा है, इसको याद रखिए, इसको हम बोलते हैं उत्तरी अटलांटिक प्रवाह, नॉर्थ अटलांटिक रिफ्ट ड्रिफ्ट, ठीक। तो इसे बोलते हैं, इसी को बोलते हैं यूरोप का कंबल। ये क्वेश्चन पूछा गया है कि उत्तरी अटलांटिक प्रवाह को हम यूरोप का कंबल बोलते हैं, क्योंकि ये जब ये गर्म है और ये नॉर्वे और ये आसपास के एरिया में जो बहुत ज़्यादा बर्फ़ होती है, इसी गर्म जलधारा के वो बर्फ़ पिघलना शुरू हो जाती है, बहुत अच्छा मौसम हो जाता है, घास उगने लगते हैं, ठीक है, तो बहुत अच्छा चरवाहों खासकर जो पशु हैं वो चरने के लिए बहुत अच्छा मौसम बन जाता है, मतलब बहुत ठंड को एकदम कम कर देती है ये जलधारा। इसीलिए इस उत्तरी अटलांटिक प्रवाह को हम यूरोप का कंबल कहेंगे। अब ये आगे जाके मुड़ जाएगी तो ये नॉर्वे, ये पूरा नॉर्वे देश है, ये देखिए यूरोप का नॉर्वे, इसीलिए इसको यहाँ पर नॉर्वे ये जलधारा, ये सारे के सारे गर्म जलधारा हैं, सब अटलांटिक महासागर की जलधाराएं हैं। अब हम आगे, अब देखिए उधर से तो ठंडी जलधारा आ रही है, ठीक है, ये पूरा जो एरिया आपका दिख रहा है ये गर्म जलधारा है, यानी कि ये ग्रीनलैंड है, तो ग्रीनलैंड के इधर क्या करेंगे, पूर्व, पूरब, इधर पश्चिम, तो यहाँ पर पूर्वी ग्रीनलैंड धारा यानी कि ईस्ट, ईस्ट ग्रीनलैंड करंट, अब ये नीचे आ रही है। इधर से लैब्राडोर एक देश है यहाँ पे, तो लैब्राडोर जलधारा आ रही है। ये दोनों जहाँ पर मिलती हैं, यहाँ पर लैब्रो, इसी जगह टाइटैनिक डूबा हुआ था, क्योंकि जब भी आप जानते हैं कि गर्म और ठंडी जलधाराएं जहाँ मिलती हैं वहाँ बहुत ज़्यादा क्या होता है, कोहरा हो जाता है, भाप निकलने लगता है। तो टाइटैनिक इसी जगह जगह यानी कि डूबा हुआ था, ठीक। अब यहाँ पर लैब्राडोर जलधारा और यहाँ पर गल्फ स्ट्रीम जलधारा दोनों मिल जाती हैं, इसीलिए यहाँ पे बहुत ज़्यादा घना कोहरा हो जाता है। यहाँ से गल्फ स्ट्रीम देखिए गर्म जलधारा आ रही है और इधर लैब्राडोर जलधारा, ठीक। यानी कि अब पूरे, अब यहाँ पर यहाँ पर देखिए एक ठंडी जलधारा ऑटोमेटिक इस देखिए यहाँ पर एक ठंडी जलधारा जाती है, ये अपवाद है, वेरी इंपॉर्टेंट याद रखिएगा। यहाँ पर इसको गर्म होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर देखिए कनारी करेंट्स यानी कनारी करेंट्स यानी अफ्रीका के इस तरफ ये ठंडी जलधारा है, ये ऊपर से आ रही है तो नीचे आएगी, यानी जो ठंडी जलधारा है ऊपर से नीचे जाएगी और गर्म जलधाराएँ जो हैं ये सीधे विषुवत रेखा से पूरा आपका उत्तर की साइड और विषुवत रेखा से नीचे की साइड यानी दक्षिण तरफ जाएंगी। ठीक, यानी कि जो भी गर्म है वहाँ उसकी उत्पत्ति हमेशा विषुवत रेखा यानी इक्वेटर के पास होगी। ये आपका हो गया, आपको अच्छे से पता हो गया अटलांटिक महासागर की कौन कौन ठंडी और गर्म जलधाराएं होंगी। एक बार आप नोट डाउन कर लीजिएगा एकदम अच्छे से। ठंडी में लेब्राडोर, पूर्वी ग्रीनलैंड, कनारी, फॉकलैंड, बेंगुएला, पश्चिमी पवन प्रवाह या इसी का एक नाम है दक्षिण अटलांटिक प्रवाह, ये हो ठंडी अटलांटिक महासागर की। और देखिए यहाँ पर सारगैसो सागर, अटलांटिक महासागर का एक छोटा सा भाग, क्यों सारगैसो सागर लिखा हुआ है? क्योंकि सागर, सारगैसो एक घास का नाम है, लाल रंग की घास है, इसीलिए इस पूरे एरिया को यहाँ पर सारगैसो सागर बोल दिया जाता है। और गर्म जलधाराओं में गल्फ स्ट्रीम जलधारा, फ्लोरिडा जलधारा, उत्तरी विषुवत रेखीय जलधारा, गुएना धारा, उत्तरी अटलांटिक प्रवाह कंबल, इसको यूरोप का कंबल बोलेंगे, ठीक, ये जो जलधाराएं हैं। अब यहाँ पर ये था अटलांटिक महासागर, हिंद महासागर हो गया। अब आते हैं प्रशांत महासागर, इधर भी है, ऊपर वाला विषुवत रेखा के ऊपर कहीं कहीं नोट आपके एटलस में लिखा होगा कि विषुवत रेखा ऊपर वाले को उत्तरी प्रशांत महासागर, इसको दक्षिण प्रशांत, उससे कोई मतलब नहीं है, क्योंकि आप जानते हैं कि विषुवत रेखा ऊपर वाले भाग को उत्तर और नीचे वाले भाग को दक्षिण या साउथ या ऊपर वाले को नॉर्थ बोलते हैं। अब देखिए इसी तरह इधर भी अगर हम राउंड कर लेंगे, पूरा एक गोल सर्किल बना लेंगे, प्रशांत महासागर उधर उधर दोनों आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए एक अलास्का देश है, यहाँ पर उत्तरी अमेरिका का अगर हम ऐसे खींच दें तो ये वाला पार्ट आपका अलास्का है। तो यहाँ पर जो जलधाराएँ जो गर्म, जो ठंडी, क्योंकि बहुत ठंडी है तो यहाँ पर इसको हम ठंडी जलधारा अलास्का कहेंगे। ये प्रशांत महासागरीय जलधारा है। आग यहाँ पर एक कैलिफोर्निया देश है जिसे हॉलीवुड भी बोलते हैं, हॉलीवुड का सेंटर है, यानी कि कैलिफोर्निया की जलधारा, ठीक, ये दोनों ठंडी जलधारा है। अब यहाँ पर जितनी जलधारा है, पश्चिमी प्रवाह जलधारा है, ये गर्म जलधारा है, यानी कि ऊपर से लेकर नीचे आ रही है, गर्म रेड कलर का गर्म है। और यहाँ पर पेरू की जलधारा है, यहाँ पर क्या है, पेरू की जलधारा है, क्योंकि यहाँ पर एक पेरू देश है, दक्षिणी अमेरिका में क्या है, एक साउथ अमेरिका का एक देश है, इसीलिए पेरू जलधारा ठंडी जलधारा नीचे से आ रही है, ठीक है, ये गर्म है लेकिन जाके आगे ठंडी हो जाती है। अब यहाँ पर इस तरह भी प्रशांत महासागर के देख लेते हैं। प्रशांत महासागर में देखिए कि यहाँ जापान, ये छोटा सा ये सब जापान के हैं, जापान के द्वीप हैं, जापान देश है। यहाँ पर देखिए जब ये नीचे से जा रही है, ये ऊपर से नीचे से कहीं से, ये सारी गर्म जलधाराएं हैं, जिसका नाम है क्यूरोशियो धारा, काउंटर इक्वेटोरियल currents, उत्तरी पश्चिमी महासागर, ये सब जो क्योंकि इक्वेटर के आसपास है और ऊपर से जो आ रही है ओयोशियो कुरील धारा या क्यूराइल कमचटका धारा, आप इंग्लिश में देखेंगे सब लिखा होगा, क्यूराइल भी लिखा होगा, कमचटका भी लिखा होगा। इसी को हम ओयोशियो कुरील धारा, जापानी भाषा में ओयोशियो कुरील धारा बोलते हैं। ये ठंडी जलधारा यानी प्रशांत महासागर में कौन कौन सी जलधारा हैं? पूर्वी ऑस्ट्रेलिया धारा यानी कि East Australian currents, counter equatorial currents, Kuroshio currents, north western ocean currents, ये सब क्या है? ये प्रशांत महासागर यानी पैसिफिक ओशियन की क्या है करंट्स हैं। ये गर्म है क्योंकि रेड कलर से मैंने कहा कि वो रेड कलर से जो होगा वो गर्म होगा। ओयोशियो क्यूरिल धारा, ये सारी चीज़ें आप ये अच्छे से देख लीजिए। ये मैंने आज पूरा बस मुश्किल से 10 या 15 मिनट में आपको एक घंटे की चीज़ अच्छे से समझा दी है, जो आपके जिस लेवल पे आपसे प्रश्न पूछे जाएंगे वो इसके लिए ये काफ़ी है। ठीक, यानी कि आपसे ये पूछे जाएंगे कौन सी गर्म और ठंडी जलधाराएं हैं, किस महा किस महासागर किस ओशियन की, ये आप अच्छे से समझ लीजिए। ठीक, हमेशा इंडियन ओशियन को अच्छे से याद रखिएगा कि इंडिया के नीचे का इंडियन ओशियन में कौन कौन है, मोजाम्बिक गर्म, अगुलहास भी गर्म, यानी कि इंडियन ओशियन में हमेशा गर्म जलधाराएं पाई जाती हैं, सिवाय ऑस्ट्रेलिया के वेस्टर्न पार्ट से ये ठंडी जलधारा, बाकी सब बाकी सब इंडियन ओशियन में सब की सब गर्म है। देख लीजिए इंडियन ओशियन सबसे ज़्यादा अटलांटिक में सबसे ज़्यादा करंट्स हैं, इसको अच्छे से याद कर लीजिए क्योंकि विषुवत रेखा के आसपास के पूरे को हम क्या बोलते हैं, गर्म जलधारा हैं, ये जितनी भी हॉट करंट्स हैं, ठीक है। और बाकी जो दूर दूर हैं जैसे पूर्वी ग्रीनलैंड, लेब्राडोर, फॉकलैंड, वेंगुला, कनारी, ये सब ठंडी जलधाराएं हैं। इसको आप मैप को अच्छे से बना के इसको अच्छे से समझ लीजिएगा। Thanks.